हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल कॉन्सेप्ट विद सत्येंद्र में। मैं हूं अविनाश सिंह। आज हम कर रहे हैं 5 फरवरी 2021 की Current Affairs। तो हमारा जो पहला टॉपिक है वो है बेटर देन कैश अलायंस। इसके बारे में हमें जानना है। अभी हाल ही में भारत सरकार और FICCI, federation of Indian chambers of commerce and industry ने बेटर देन कैश अलायंस के साथ मिलके डिजिटलाइजेशन और डिजिटल पेमेंट को बढ़ावा देने की बात की है। यानी कि ये सहमत हुए हैं फिक्की, भारत सरकार और बेटर देन कैश अलायंस कि हम डिजिटाइजेशन और जो डिजिटल पेमेंट है उसको बढ़ावा देंगे। बेटर देन कैश अलायंस के बारे में बात करें तो यूनाइटेड नेशंस के अंडर ये सरकारों, कंपनियों और अंतर्राष्ट्रीय संस्थाओं की साझेदारी है। ठीक है, साझेदारी है ये यूनाइटेड नेशंस के अंदर है, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट संस्था है कंपनियों की, सरकारों की और अंतर्राष्ट्रीय संस्थाओं की। कैश के बजाय डिजिटल पेमेंट को बढ़ावा देती है। जो कैश पेमेंट होता है उसके बजाय डिजिटल पेमेंट को बढ़ावा देती है। इसकी स्थापना के बारे में बात करें तो 2012 में हुई थी। न्यूयॉर्क में इसका मुख्यालय है। मुख्यालय की बात करें तो न्यूयॉर्क में है और इसकी स्थापना हुई थी 2012 में बेटर देन कैश अलायंस, यानी कि कैश से बेहतर जो हमारा डिजिटाइजेशन है, डिजिटल पेमेंट है, उसके बारे में ये बात करता है। भारत ने इस अलायंस को 2015 में ज्वाइन किया था, तब से भारत लगातार इसमें सक्रिय है। 2015 में भारत ने ज्वाइन किया था, 2012 में स्थापना हुई थी। मुख्यालय है न्यूयॉर्क में, यूएन के अंडर आती है। अगला ये टॉपिक है हमारा नाग रिवर। नाग रिवर के नाम पर ही नागपुर शहर का नाम पड़ा है। नाग रिवर है उसी के नाम पर नागपुर शहर का नाम पड़ा है। नाग नदी में पॉल्यूशन को समाप्त करने के लिए सरकार ने 2117 करोड़ रुपए का प्रोजेक्ट चलाने की बात की है। और इसे लागू कौन करेगा? इसे लागू करेगा हमारा राष्ट्रीय नदी संरक्षण निदेशालय, नेशनल रिवर कंजर्वेशन डायरेक्टरेट। ठीक है, इसे ये लागू करेगा, यानी कि इसको सफाई का अभियान जो चलाएगा वो किसके अंडर में होगा? राष्ट्रीय नदी संरक्षण निदेशालय, नेशनल रिवर कंजर्वेशन डायरेक्टरेट। और इसकी बात करें नाग रिवर की तो इसका उदय होता है नागपुर शहर के अंबाझरी झील में, जो लावा हिल्स है हमारी, वहाँ पे इसका बाड़ी में जो लावा हिल्स है वहाँ से इसका उदय उदय हुआ है। ठीक है, अंबाझरी झील के पास से। नाग नदी पीली नदी के साथ मिलके रिवर कानन में मिलती है। जो कानन रिवर सुनी होगी आपने, उसी का ये पार्ट है। राष्ट्रीय नदी संरक्षण निदेशालय की बात करें तो ये पर्यावरण मंत्रालय, जो हमारा पर्यावरण वन और वनस्पति जो मंत्रालय है, जो वन्य जीव के संरक्षण के लिए भी काम करता है, उसी के अंतर्गत आता है। जो केंद्र सरकार द्वारा प्रायोजित नदी संरक्षण अथवा सफाई अभियोजनाओं को इम्प्लीमेंट करने के लिए अधिकृत है। कौन? राष्ट्रीय नदी संरक्षण निदेशालय पर्यावरण मंत्रालय के अंतर्गत आता है और सरकार द्वारा नदी संरक्षण और सफाई के लिए जो भी योजनाएं चलाई जाती हैं उनको इम्प्लीमेंट करने का कार्य भी करता है हमारा नेशनल रिवर कंजर्वेशन डायरेक्टरेट। ठीक है, चलते हैं अगले टॉपिक की तरफ, भारत और फिलीपींस। फिलीपींस के बारे में हमें जानना है। भारत और फिलीपींस ने ब्रह्मो, ब्रह्मोस जो मिसाइल है हमारी, जो रूस और हमने मिलके बनाई है, डीआरडीओ और रूस की एक एजेंसी है उसने मिलके बनाई है, तो उसको जो हम है फिलीपींस को बेचने की बात कर रहे हैं। तो उसके लिए एक हमने समझौता किया है भारत और फिलीपींस ने मिलके, जो वहाँ भारत के जो हमारे राजदूत हैं फिलीपींस में, उन्होंने और जो वहाँ के रक्षा सचिव हैं उन्होंने मिलके ये सारा समझौता किया है। क्रियान्वयन व्यवस्था पर समझौता किया है, यानी कि ये कैसे फिलीपींस को सौंपी जाएगी, क्या-क्या प्रोसीजर होगा, ये सारा इसमें देखा जाएगा। ब्रह्मोस मिसाइल की बात करें तो कम दूरी की रैमजेट यानी कि 290 किलोमीटर करीब होती है। अगर इसको हम फाइटर जेट वगैरह से लॉन्च करें तो इसकी मारक क्षमता बढ़ जाती है करीब 400 किलोमीटर तक। तो ये कम दूरी की रैमजेट सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल है, यानी कि रैमजेट इंजन का यूज हुआ है इसमें। पहली जो इसकी स्टेज होती है वो सॉलिड फ्यूल के द्वारा होती है, दूसरी होती है लिक्विड फ्यूल और रैमजेट इंजन। ठीक है, तो रैमजेट इंजन से इसकी सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल है और इसकी जो मारक क्षमता है वो करीब 290 किलोमीटर है। और अगर हम इसे फाइटर जेट से वगैरह से करते हैं, प्लेन से फायर करते हैं, तो इसकी मारक क्षमता करीब 400 किलोमीटर बढ़ जाती है। तो भारत की ब्रह्मपुत्र नदी, जो इसका नाम जो पड़ा है भारत की ब्रह्मपुत्र नदी, और जो हमारी रूस की मॉस्कोवा नदी है उसके नाम पर पड़ा है। मॉस्कोव नदी रूस की है और ब्रह्मपुत्र नदी भारत की, तो ऐसे ही इसका नाम पड़ा है ब्रह्मोस। ब्रह्म लिया गया है भारत की ब्रह्मपुत्र नदी से, मॉस लिया गया है ये मॉस्को की मॉस्कोवा नदी से, यानी कि जो रूस की जो मॉस्को नदी है उसका नाम पड़ा है मॉस, तो ब्रह्मोस। ठीक है, ये हो गया। यह पनडुब्बी से, पानी से, पानी के जहाज से, ज़मीन से भी फायर कर सकते हैं हम इसको, और लड़ाकू विमान से, कहीं से भी प्रक्षेपित की जा सकती है, यानी कि कहीं से भी हम इसको फायर कर सकते हैं। यह विश्व की सबसे तेज़ क्रूज मिसाइल में से एक है। विश्व की जो सबसे तेज़ क्रूज मिसाइल होती हैं, क्रूज मिसाइल यानी कि जो कम ऊंचाई पर चलती हैं, और वहीं बैलिस्टिक मिसाइल की बात करें तो वह पहले ऊंचाई पर जाती हैं, बाह्य वायुमंडल तक जाती हैं, फिर ऊंचाई से गिरती हैं। लेकिन क्रूज मिसाइल क्या होती हैं कि ज़मीन के पास ही रहती हैं और अपने टारगेट को हिट करती हैं। ठीक है, ये अंतर होता है क्रूज मिसाइल और जो हमारी बैलिस्टिक मिसाइल होती है, जो अग्नि हो गया, पृथ्वी हो गया, ये सारी क्या हैं, ये हमारी बैलिस्टिक मिसाइल है जो पहले वायुमंडल से बाहर जाती हैं फिर ऊपर से नीचे की तरफ हमला करती है। लेकिन जो हमारी क्रूज मिसाइल होती हैं जैसे ब्रह्मोस होगी, तो ये क्या करती हैं, ये सतह के पास ही रहती हैं और अपने टारगेट को हिट कर देती हैं। ठीक है, यह विश्व की सबसे तेज़ क्रूज मिसाइल होती है, एंटी शिप मिसाइल भी कहा जाता है इसको। यह फायर एंड फॉरगेट अर्थात दागो और भूल जाओ सिद्धांत पर कार्य करती है, यानी कि ये अपने टारगेट को हिट करेगी ही करेगी, इसमें ज़्यादा वो नहीं होता कि टारगेट को हिट ना करे, यानी कि इसकी जो एक्यूरेसी है काफ़ी अच्छी है। तो चलते हैं अगले टॉपिक की तरफ। अभी तो हमने ये किया है कि फिलीपींस को हम ब्रह्म जो ब्रह्मोस मिसाइल है हमारी भारत और रूस ने मिलकर बनाई है, उसको देने की बात कर रहे हैं। इसके साथ ही अन्य रक्षा समझौते भी किए जाएंगे, जो उपकरण हैं अन्य उपकरण भारत के, उसको फिलीपींस को बेचा जाएगा। फिलीपींस की राजधानी की बात करें तो मनीला है। ठीक है, उसका मैप भी देख लेते हैं मनीला का, जो हमारी राजधानी है फिलीपींस उसकी। ठीक है, ये है हमारा, ये हमारा जो पैसिफिक ओशियन है और इधर इंडियन ओशियन है। तो यहाँ पे जो इंडोनेशिया है, इंडोनेशिया में करीब तेरह हज़ार से अधिक द्वीप हैं, ऊपर है मलेशिया, ब्रुनेई, ठीक है, उससे ऊपर है हमारा फिलीपींस। फिलीपींस जो है वियतनाम के पास है, चाइना के पास भी है, ठीक है। तो कहाँ पे है फिलीपींस? जो हमारा पैसिफिक ओशियन है उसी में है। तो चाइना के पास वाले जो काफ़ी डिस्टर्ब एरिया रहते हैं उनमें से एक है हमारा फिलीपींस। फिलीपींस की राजधानी है मनीला, ठीक है, याद रखिएगा फिलीपींस को। तो अगला जो हमारा टॉपिक है कैच द रेन. सरकार ने बारिश के पानी को संरक्षित करने के लिए कैच द रेन नाम से देशव्यापी अभियान चलाने की घोषणा की है। कैच द रेन यानी कि वर्षा के पानी को पकड़ो, ये इसका थीम है, ठीक है। कैच द रेन यानी कि सरकार क्या चाहती है, हमारा जो जल संरक्षण का अभियान चल रहा है, काफ़ी टाइम से सरकार जल संरक्षण को बढ़ावा दे रही है, उसके लिए जागरूकता अभियान भी चला रही है, तो उन्हीं में से एक है कैच द रेन, ठीक है। केंद्रीय जल शक्ति मंत्रालय ने 3 मार्च को इसकी घोषणा की थी कि हम ये वाला अभियान चलाएंगे। पीएम मोदी ने देश के सभी नागरिकों से बढ़ चढ़कर इसमें भाग, भाग लेने की अपील की है, यानी कि पीएम मोदी ने बोला है कि इसमें भाग लो और जल को संरक्षित करो। यह अभियान 1 अप्रैल से 30 जून के मध्य चलाया जाएगा। 1 अप्रैल से 30 जून के मध्य चलाया जाएगा। इसमें सरकार के साथ मंत्रालय भाग लेंगे, यानी कि सरकार के जो 7 मिनिस्ट्री हैं वो भाग लेंगी। स्वच्छता अभियान की तर्ज पर इसे चलाया जाएगा, यानी कि पानी को स्वच्छ किया, स्वच्छ रूप में अंडरग्राउंड वाटर के रूप में सुरक्षित किया जाएगा, ठीक है। और देश के दो सौ छः सौ तेईस जिलों में इसे चलाया जाएगा। गांव में भी इस योजना को जोड़ा जाएगा, गांव को भी इस योजना से जोड़ा जाएगा, गांव में भी कोशिश की जाएगी ये अभियान चलाने की। जुलाई 2019 से सितंबर के बीच, जुलाई, जुलाई 2019 से सितंबर 2019 के बीच दो सौ बावन जिलों में अभियान चलाया गया था। इस अभियान का नाम था क्या? अटल भूजल योजना, ठीक है। 6000 करोड़ रुपए की लागत के साथ उसी के तहत ये आगे जो अभियान चलाया जा रहा है कैच द रेन, उसी का ये देशव्यापी रूप में चलाया जाएगा। करीब सभी जिलों में देश के ये चलाया जाएगा। मुख्यतः उन जगहों पे भी चलाया जाएगा जो सरकारी मंत्रालय हैं उनकी ज़मीन खाली पड़ी है। जैसे हमारा रेल मंत्रालय हो गया, उसकी बहुत सारी ज़मीन है वो खाली पड़ी रहती है। वन मंत्रालय हो गया, उसकी बहुत सारी ज़मीन खाली पड़ी रहती है। तो क्या किया जाएगा, उनकी जो ज़मीन खाली पड़ी हुई है उस पर कैच द रेन अभियान चलाया जाएगा, यानी कि वर्षा के पानी को सुरक्षित भी किया जाएगा, ठीक है। तो चलते हैं अगले टॉपिक की तरफ। अगला जो हमारा टॉपिक है वो मैरी कॉम के बारे में। भारतीय मुक्केबाज मैरी कॉम को अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी संघ ए आई बी ए, ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी संघ के चैंपियन और वेटरन्स, ये एक समिति होती है चैंपियन और वेटरन्स, किसके अंतर्गत? अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी संघ के अंतर्गत चैंपियंस और वेटरन्स समिति का अध्यक्ष बनाया गया। एक समिति है अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी संघ के अंतर्गत, उसकी समिति का अध्यक्ष बनाया गया है हमारी मैरी कॉम को, जो भारतीय मुक्केबाज हैं नॉर्थ ईस्ट की। क्रैम्बेल ने कहा था कि उन्हें विश्वास है कि मैरी कॉम अपने विशाल ज्ञान और अनुभव के साथ इस महत्वपूर्ण समिति की सफलता में अपना महत्वपूर्ण योगदान देंगी। इस समिति का गठन की बात करें तो 2020 में किया गया था। हमारी जो चैंपियन और वेटरन समिति है भारतीय मुख्य अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी संघ की, उस समिति का जो गठन है वो किया गया था 2020 में। इस, इस बार जो ये मुख्य हमारी ये हैं छः, छः बार विश्व चैंपियन रह चुकी हैं यानी कि जो हमारी मैरी कॉम है छः बार विश्व चैंपियनशिप रह चुकी हैं, जो मुक्केबाजी प्रतियोगिता होती है उसमें, ठीक है। और जो हमारी मैरी कॉम है उन्होंने ट्विटर पर जो वहाँ के अध्यक्ष हैं ए आई बी ए के अध्यक्ष, उनका शुक्रिया अदा किया और बॉक्सिंग के उत्थान के लिए अपना सर्वेश-, सर्वश्रेष्ठ देने और आवाज़ बुलंद करने का वादा किया। मैरी कॉम के बारे में जान लेते हैं। एक भारतीय मुक्केबाज हैं और वर्तमान में भारत की संसद सदस्य हैं। उन्हें 25 अप्रैल 2016 को राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद द्वारा राज्यसभा के सदस्य के तौर पर नामित किया गया। ठीक है, नामित किया गया है, इनका इलेक्शन नहीं हुआ, इन्हें नामित किया गया है। जो अन्य श्रेणियाँ होती हैं, हमारे जो राष्ट्रपति हैं 12 सदस्यों को राज्यसभा में नामित कर देते हैं, तो उसी के तहत इनको नामित किया गया है। इनका जो कार्यकाल होगा, राज्यसभा का जो कार्यकाल होता है राज्यसभा के सदस्यों का, राज्यसभा तो, तो ऐसा सदन है जो एक स्थायी सदन है, ठीक है, उसका विभाजन विघटन कभी नहीं होता, केवल जो वन थर्ड सदस्य हैं हर दो साल के बाद रिटायर हो जाते हैं। तो राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल कितना होता है? छः साल। तो अभी इनका कार्यकाल बाकी है, तो राज्यसभा की सदस्य बनाई गई हैं राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद द्वारा। ये छः बार विश्व मुक्केबाजी चैंपियन बनने वाली एकमात्र महिला मुक्केबाज हैं। ये आठ बार विश्व चैंपियनशिप, ठीक है, पदक प्राप्त करने वाली एकमात्र मुक्केबाज भी हैं। वे पहली सात विश्व चैंपियनशिप में से प्रत्येक चैंपियनशिप में पदक जीतने वाली एकमात्र महिला मुक्केबाज है, यानी कि उन्होंने सात में भाग लिया, सात चैंपियनशिप में मुक्केबाजी की में, और उन्होंने कोई ना कोई पदक जीत लिया। 2020 में उन्हें भारत के दूसरे सर्व सबसे बड़े नागरिक सम्मान यानी कि सर्वोच्च सम्मान पद्म विभूषण से भी सम्मानित किया गया। पहला कौन सा है? भारत रत्न, ठीक है, भारत रत्न, पद्म विभूषण, पद्म भूषण और पद्मश्री, ये चार सर्वोच्च सम्मान है नागरिक श्रेणी में, ठीक है। तो उन्हें पद्म विभूषण दिया गया था 2020 में, 2006 में उन्हें पद्मश्री दिया गया था और 2013 में पद्म विभूषण भी दिया गया था। तो ये था मारी मैरी कॉम के बारे में, जिन्हें जो हमारी अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी संघ ए आई बी ए की जो चैंपियन एंड वेटरन्स जो समिति है उसका अध्यक्ष बनाया गया है। कोवैक्सीन, ये कोरोना की वैक्सीन है, किसने बनाई है? भारत बायोटेक। भारत बायोटेक ने कोरोना की वैक्सीन बनाई है, किसके साथ मिलके? ICMR, Indian Council of Medical Research के साथ मिलके ये विकसित की गई है कोवैक्सीन, ठीक है। और इसके जो तीसरे चरण के आंकड़े हैं उसको अभी जारी किया गया है, उसमें बताया गया है कि ये इक्यासी परसेंट, इक्यासी परसेंट प्रभावी है, यानी कि कोरोना वैक्सीन जो है, अन्य जो भी कोरोना वैक्सीन है चाहे कोई भी हो, जॉनसन जॉनसन जो अमेरिका में अभी इसको लाइसेंस मिला था, ठीक है, वो सिंगल यानी कि एक ही डोज में हमारी क्षमता पैदा कर देती है कोरोना वैक्सीन के, कोरोना वायरस के खिलाफ, ठीक है, जॉनसन एंड जॉनसन। वहीं जो हमारी चल रही थी भारत, भारत बायोटेक और जो भी चल रही हैं कोरोना की वैक्सीन, जैसे हमें हमने सुना था जो हमारी एस्ट्राजेनेका है उसके तहत जो भी वैक्सीन चल रही थी उससे भी अच्छे रिजल्ट हैं इसके तीसरे चरण के, इक्यासी परसेंट जो भी इसकी प्रभाविता है वो अन्य सभी वैक्सीन से ज़्यादा है, ठीक है। भारत में जो कार्यक्रम चल रहा है टीकाकरण, कोवैक, कोवैक्सीन जो टीकाकरण चल रहा है वो उसका भी यूज किया जा रहा है और एस्ट्राजेनेका की जो वैक्सीन है उसको भी यूज किया जा रहा है, यानी कि भारत में ये पहले से ही चल रही है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा भी इसका एक डोज लिया जा चुका है। इसे डब्ल्यू एच ओ द्वारा प्री क्वालिफाइड प्लेटफॉर्म पर विकसित किया गया है, यानी कि डब्ल्यू एच ओ ने इसे प्री क्वालिफाइड कर दिया था भारत बायोटेक और आई सी एम आर को।
भारत में स्वदेशी रूप से विकसित कोरोना वैक्सीन भारत को एक महाशक्ति के रूप में उभरने में मदद करेगी। यानी कि जो भारत है उसकी जो सॉफ्ट पावर है वो सभी जगह जो कोरोना की वैक्सीन है कुछ को फ्री में दे रहा है और सभी जगह पहुंचा भी रहा है पैसे लेकर भी, तो जो उसकी साख है वो बढ़ जाएगी और भारत महाशक्ति के रूप में उभरने में जो कारगर साबित होगी है। ठीक है, तो यही था आज का डिस्कशन। देखने के लिए धन्यवाद।